हेलो गाइस, मैं हूं रविंद्र और स्वागत करता हूं फिर से अपनी एक नई वीडियो पे। दोस्तों आज के इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं रिचार्ज एप्लीकेशन के बारे में। दोस्तों जैसा कि आपको सभी को पता ही है, जितनी भी रिचार्ज कंपनियां हैं जैसे कि जियो, एयरटेल, बीआई या बीएसएनएल, सभी ने अपने रिचार्ज प्लान्स पर बढ़ोतरी की है, जिससे अब काफ़ी लोगों को प्रॉब्लम्स आ रही है रिचार्ज करने में। दोस्तों उसी के साथ यूपीआई एप्लीकेशन जैसे कि गूगल पे, फ़ोन पे या पेटीएम, जिससे भी आप रिचार्ज करते हैं उस पर आपको एक्स्ट्रा और चार्ज देना पड़ता है पर रिचार्ज का। तो दोस्तों आप लोग ऐसा एप्लीकेशन रिचार्ज करते रहते हैं जिस पे आपको कमीशन भी मिले और आपको रिचार्ज करने पर कोई भी चार्ज देना ना पड़े। दोस्तों उसी के साथ मैं आपके लिए एक ऐसा एप्लीकेशन लेकर आया हूं जिस पे आप रिचार्ज करके कमीशन को भी अर्न कर सकते हैं और आपको कोई भी चार्ज देना नहीं पड़ेगा। तो आज की इस वीडियो में इसका कंप्लीट प्रोसेस बताऊंगा कि आप उसका अकाउंट किस तरह से बनाएंगे, उसे रिचार्ज किस तरह से करेंगे, उस पर एड मनी किस तरह से करेंगे और उस पर कमीशन कितना है, सारी जानकारी इस वीडियो में देने वाला हूं। तो आप इस वीडियो को आखिर तक जरूर देखिएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। दोस्तों इस एप्लीकेशन का नाम है recharge buzz commission app. इस एप्लीकेशन लिंक है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दिया है। जैसे ही आप उस पर क्लिक करोगे आप अपने मोबाइल फ़ोन के प्ले स्टोर में रिडायरेक्ट होके इस पेज पर आ जाओगे। यहाँ पे इस एप्लीकेशन को देख सकते हो, यहाँ पे इसे 4.5 की एक शानदार रेटिंग मिली हुई है और इसे 50,000 लोगों ने डाउनलोड कर लिया है। दोस्तों यहाँ पे अबाउट this application पर जाएंगे तो यहाँ पे इस एप्लीकेशन की इंफॉर्मेशन है वो शो करेगा। यहाँ पे इस के अबाउट के सेक्शन में जाकर इसको रीड कर सकते हैं, क्या एप्लीकेशन का मोटिव है, वो सारी जानकारी है वो यहाँ पे मिल जाएगी। और यह एप्लीकेशन है कब यहाँ पे लॉन्च हुआ, तो यहाँ पे सितंबर 8 2024 को इसको रिलीज किया गया है और यहाँ पे इसका लास्ट अपडेट भी उसी तारीख को रहा है। यहाँ पे आ, सारी जानकारी आप पढ़ने के बाद इसको बैक करेंगे और यहाँ पे इसके रिव्यू में आप जाएंगे, यहाँ पे इसको रिव्यू को रीड करेंगे, कितना यहाँ पे आपको पॉजिटिव रिव्यू मिलता है वो उसके हिसाब से आप इसे इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों हर बार की तरह मैं इस बार भी आपको सजेस्ट करता हूँ, मेरा यहाँ पे इस चैनल का काम है एप्लीकेशन को यहाँ पे बताना, उसके फीचर्स के बारे में समझाना। इस एप्लीकेशन को आप अपनी जिम्मेदारी पर यूज़ कर सकते हैं। दोस्तों यहाँ पे मैंने इसको अब इंस्टॉल के बटन पर क्लिक कर लिया है। दोस्तों यह एप्लीकेशन इंस्टॉल होने के बाद आपके सामने यहाँ पे ओपन का बटन मिलेगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे सबसे फर्स्ट इंटरफेस आपके सामने आएगा जिसमें आपको रजिस्टर करने के लिए अपना मोबाइल नंबर है वो टाइप करना है। यहाँ पे नेक्स्ट का बटन मिलेगा, आप इस पर क्लिक करेंगे। आपके मोबाइल नंबर पर एक ओटीपी भेजा जाएगा, वो ओटीपी आप यहाँ पे डालकर वेरीफाई के बटन पर क्लिक करेंगे।
सेकंड पेज में यहाँ पे सेट पासवर्ड का आपको एक पेज मिलेगा जिसमें आपको अपना पासवर्ड और कंफर्म पासवर्ड डालना है। यहाँ पे पासवर्ड में आप अपने नाम के फोर डिजिट, उसके बाद आपको ए, कोई भी स्पेशल लेटर, उसके बाद जो नंबरिंग है उसको टाइप करेंगे, उसको यहाँ पे दोबारा से टाइप करेंगे, नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे। यहाँ से आपका नाम है वो यहाँ पे रिक्वायर्ड करेगा और आपसे Referral Code रिक्वायर्ड करेगा। दोस्तों Referral Code है मैंने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी दिया है और कमेंट में भी पिन किया है और आपको यहाँ पे स्क्रीन पर भी दिखाई दे रहा होगा। आप इस Referral Code को अगर यूज़ करेंगे तो आपको एक्स्ट्रा कमीशन मिलेगा। उसके बाद आपको जो पाँच परसेंट का जो कमीशन है वो इनेबल हो जाएगा। तो यहाँ पे Referral Code यूज़ करके नेक्स्ट के बटन पर क्लिक करेंगे। उसके बाद इस एप्लीकेशन का फर्स्ट इंटरफेस आपके सामने कुछ इस तरह का ओपन होके आएगा। इसका जो डैशबोर्ड है वो काफ़ी सिंपल है। यहाँ पे आपको सबसे ऊपर मिल जाता है यहाँ पे वॉलेट, आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ से आप दस रुपये से लेकर यहाँ पे पाँच हज़ार रुपये तक की एड मनी कर सकते हैं। आपको एड मनी करने के लिए यहाँ पे अमाउंट टाइप करेंगे, एड मनी के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे। यह आपके यूपीआई एप्लीकेशन में रिडायरेक्ट करेगा, उससे आपको पेमेंट कर देना है। पेमेंट करने के बाद आप इस एप्लीकेशन पर रिडायरेक्ट हो जाएंगे। पेमेंट होने के बाद ये पेमेंट है आपके इस वॉलेट में ऐड हो जाएगा। यहाँ पे आपको recharge और बिल पेमेंट के यहाँ फीचर्स हैं वो यहाँ पे मिल जाते हैं। यहाँ पे mobile recharge, DTH, electricity, postpaid और landline, gas, water, insurance, FASTag, gift card, उसी के साथ वॉलेट इन्फॉर्मेशन में एड मनी का, माई वॉलेट का और यहाँ पे रिपोर्ट का और मार्जिन का। दोस्तों कोई भी एप्लीकेशन यूज़ करने से पहले आप उसका मार्जिन ज़रूर चेक कर लें कि आपको कितना मार्जिन किस पर मिलने वाला है। तो सब सेकंड ऑप्शन में यहाँ पे मार्जिन के बारे में बता रहा हूँ, तो आप इस पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे देख सकते हो आपको एयरटेल में टू परसेंट का और यहाँ पे बीएसएनएल में फोर परसेंट का और जियो में यहाँ पे डेढ़ परसेंट का और वीआई में फोर परसेंट का आपको कमीशन दे रहा है। उसी के साथ यहाँ पे डीटीएच में फोर परसेंट का कमीशन दे रहा है। तो उस यूपीआई एप्लीकेशन से तो काफ़ी बेस्ट है जिसमें आपको एक्स्ट्रा चार्ज देना पड़ता है, तो आप इसे ज़रूर एक बार ट्राई करें। यहाँ पे आप जब आपका बैलेंस ऐड होगा उसको यहाँ पे मोबाइल का यहाँ पे जो फीचर्स है इस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे अपना मोबाइल नंबर या जिसका भी recharge करना चाहते हैं उसका मोबाइल नंबर टाइप करेंगे। ये ऑटोमेटिकली आपका ऑपरेटर आपका सर्कल सेलेक्ट करेगा और आपको नीचे इसके हिसाब से प्लान्स दिखाई देंगे। आप जो भी प्लान्स का recharge करना चाहते हैं उस प्लान पर क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपका वॉलेट है उसको दिखाएगा, यहाँ पे आपका जो अमाउंट रहेगा उसको दिखाएगा। यहाँ पे अगर आपका अमाउंट कम है तो उसको यहाँ पे ऐड भी कर सकते हैं और यहाँ पे कंफर्म पे के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे तो जो आपका recharge वो सक्सेसफुली हो जाएगा। क्योंकि यहाँ पे मेरा recharge ऑलरेडी है इसलिए मैं इसको यहाँ पे क्रॉस कर रहा हूँ, क्योंकि मुझे ये recharge नहीं करना है। बाकी आप recharge करेंगे तो सक्सेसफुली हो जाएगा। यहाँ पे अगर बात करते हैं कस्टमर सपोर्ट की तो आपको नीचे यहाँ पे क्वेश्चन मार्क का यहाँ पे ऑप्शन दिखाई दे रहा होगा, इस पर आप क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको कंटिन्यू चैट, यहाँ पे एक व्हाट्सअप नंबर भी एक्टिव है, आप कंटिन्यू चैट के ऑप्शन पर क्लिक करेंगे, आपके व्हाट्सअप पे रिडायरेक्ट करेगा। आपको कोई भी समस्या हो आप उस पर कंप्लेंट कर सकते हैं। उसके अलावा यहाँ पे आपको रिपोर्ट का ऑप्शन दिया जाता है, आप इस पर क्लिक करेंगे, आप जो भी recharge करेंगे इस लिस्ट में आएगा। वॉलेट लेजेंडर जो भी डिटेल्स रहेगी वो इसमें आएगी, आपका जो भी रेफर प्रोग्राम रहेगा इसमें आएगा। रेफर प्रोग्राम में आप कितना कमाएंगे, जैसे कि आपका यहाँ पे जो Referral Code है आप इसको यूज़ करेंगे तो यहाँ पे फर्स्ट में आपको दिखाई दे रहा है, जैसे कि पर रेफर पे आपको पाँच रुपये मिलने वाले हैं। जब भी आपका दोस्त या फ्रेंड आपके दिए हुए लिंक से एप्लीकेशन को इंस्टॉल करता है और यूज़ करता है तो आपको पाँच रुपये का यहाँ पे कैशबैक मिलने वाला है। सो दोस्तों इस तरह से आप इस एप्लीकेशन को यूज़ कर सकते हैं, अपना recharge कर सकते हैं।
सो दोस्तों उम्मीद करते हैं ये वीडियो आपको काफ़ी पसंद आई होगी। वीडियो पसंद आए तो उसे लाइक करें, अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, चैनल पर पहली बार चैनल को सब्सक्राइब कर लें।